Hello everyone, this is your host and mentor Prem Pandey welcoming you all to Educational Hix. केम छो मेरी जान? मस्त मजामा। आज का ये चैप्टर class 9th के science का चैप्टर नंबर 6 यानी tissues है और इस चैप्टर में हम सेल से आगे की चीजों को पढ़ रहे होंगे। हमने last chapter The Fundamental Unit of Life यानी सेल के बारे में पढ़कर एक चीज तो हमें पता ही चल गया होगा कि भाई साहब तुम्हारे मार्वल के सुपर हीरोज हो, आयरन मैन, स्पाइडर मैन, या हमारे यहाँ के चाचा चौधरी या शक्तिमान हो, मिक्की माउस हो या टॉम एंड जेरी हो, मैं हूँ या तुम हो, हम सभी छोटे-छोटे सेल्स से मिलकर बने हुए हैं। अब भाई कई ऑर्गेनिजम्स के बॉडी में केवल एक ही सेल होता है और कई ऐसे भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनके बॉडी में लाखों करोड़ों की संख्या में सेल्स होते हैं। हमें ही देख लो, यस, हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में करोड़ों सेल्स हैं। यस, अब ये जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनके बॉडी में एक सेल होता है ना, वही एक सेल उनके बॉडी में सभी काम करता है। उन्हें खाना खाना हुआ वही एक सेल काम करेगा, उन्हें डाइजेस्ट करना हुआ खाने को वही एक सेल काम करेगा, उन्हें रिस्पायरेशन यानी सांस लेना हुआ वही एक ही सेल उनका काम करेगा। मतलब यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में ना एक ही सेल सभी काम को करते हैं, लेकिन मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में ऐसा कुछ नहीं होता। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अलग-अलग काम होते हैं। हम भाई चलते हैं, बोलते हैं, खाते हैं, सांस लेते हैं, उसको पचाते हैं, बाहर निकालते हैं, है कि नहीं है? अब ये इतना सारा काम करने के लिए ना एक सेल तो नहीं कर सकता, इसलिए हमारी बॉडी यानी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स के बॉडी में ना अलग-अलग काम को करने के लिए अलग-अलग ग्रुप ऑफ सेल्स को ड्यूटी पर लगाया गया है। हाँ, अब यही ग्रुप ऑफ सेल्स ना अपना अपना काम करते हैं, उन्हें बगल वाला क्या कर रहा है कोई मतलब नहीं है। जैसे ब्लड, ब्लड, ब्लड अपना ही काम करेगा, ब्लड ऐसा थोड़ी है कि सांस लेने का काम करने लगेगा, ऐसा कुछ नहीं है ना। तो भाई मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में अलग-अलग ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं, वो सिर्फ अपना ही काम करते हैं और यही ग्रुप ऑफ सेल्स tissues कहलाते हैं। सेल्स बहुत सारे गुच्छे का सेल, और यही जो गुच्छे वाला सेल होता है बस इसी को हम tissues कहते हैं। तो आज के इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे? tissues के बारे में पढ़ेंगे। मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दे देता हूं। हमारे रगों में जो खून दौड़ रहा है यानी ब्लड tissue है, नर्व्स नसें tissues है मेरे भाई, मसल्स tissues हैं, प्लांट के अंदर जाइलम पाया जाता है, फ्लोएम पाया जाता है, खाना और पानी को ले जाने के लिए और ले आने के लिए, ये सभी tissues हैं। तो आज का चैप्टर बहुत ही मजेदार होने वाला है। Let's get started, but before that channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर दो, रेड बटन को दबा दो और घंटे को पकड़ के ना ठीक है, घंटा दबा देना ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको ऑन द स्पॉट और लगातार तुरंत मिल जाए। Let's get started. Hi, welcome to computer screen. हम पढ़ रहे हैं class 9 के science का चैप्टर नंबर 6, यानी कि tissues के बारे में हम पढ़ रहे हैं। और ये पूरा चैप्टर ना केवल दो तरीके के tissues के बारे में बताता है कि भैया प्लांट के अंदर किस तरीके के tissues पाए जाते हैं और उनका क्या काम होता है। एंड सेकेंडली ये बताता है हमें कि animal tissues कौन-कौन से होते हैं, इनका काम क्या होता है हमारी बॉडी में। ठीक है, तो इस पर्टिकुलर वीडियो में यानी Part-1 में जो अभी आप पढ़ रहे हो इसमें आप सभी तरीके के plant tissues को पढ़ोगे। Now in Part-2 you will get सभी तरीके के animal tissues. So let's get started without wasting much of your time because I know exams करीब हैं। टॉपिक नंबर 6.1, ये इस चैप्टर का पहला टॉपिक है और इस टॉपिक में आपसे एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा है। ये पूछ रहा है आपसे कि क्या प्लांट एंड एनिमल्स, तुम्हें क्या लगता है कि ये प्लांट्स और ये एनिमल्स क्या ये एक ही तरीके के tissues से बने हैं? अब tissues का मतलब जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं बता दूं कि भाई तुम्हारे बॉडी में जो सेल्स होते हैं वो ग्रुप ऑफ सेल्स जब बन जाएं तो that will call tissues, got it. तो क्या प्लांट एंड एनिमल्स एक ही तरीके के tissues से बने हुए हैं? ये चीज आपको पता लगानी है और इस चीज को पता लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इनके स्ट्रक्चर और फंक्शंस को कंपेयर करना पड़ेगा। आपको ये पता होना चाहिए कि प्लांट्स दिखने में कैसे होते हैं, एनिमल्स दिखने में कैसे होते हैं, तभी तो आप बता पाओगे ना कि भाई इनमें ये अंतर है, इनमें ये अंतर है, है कि नहीं। तो तुम्हें क्या लगता है क्या प्लांट्स एंड एनिमल्स इन दोनों का स्ट्रक्चर सेम होता है? तुमने प्लांट्स को भी देखा है, तुमने एनिमल्स को भी देखा है, तुम बताओ क्या दिखने में ये एक जैसे लगते हैं? नहीं, बिल्कुल गलत बात है, इनका स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग होता है। क्या ये एक ही फंक्शंस परफॉर्म करते हैं? क्या एनिमल्स जो काम करते हैं वही काम प्लांट्स करते हैं क्या? नहीं, ये भी बात गलत है। तो भैया इनका स्ट्रक्चर और फंक्शन दोनों अलग-अलग हैं, तो ये एक तरीके के tissues से कैसे बन सकते हैं? इनके tissues भी अलग-अलग तरीके के हैं और अलग-अलग tissues को भी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, there are noticeable differences between the two. अगर तुम प्लांट और एनिमल्स दोनों को अपने सामने रखकर देखते हो ना, तो तुम उनमें बहुत सारे नोटिसेबल डिफरेंसेस पाओगे, तुम उनमें बहुत सारे अंतर पाओगे। कैसे? ये जो प्लांट्स होते हैं ना वो स्टेशनरी होते हैं, यानी वो कहीं पर नहीं जाते, दे डू नॉट मूव। और प्लांट के अंदर जितनी भी tissues होते हैं ना वो क्या काम करते हैं, दे हैव आर सपोर्टिव। जितने भी tissues हैं प्लांट के अंदर वो उसकी बॉडी को खड़े रखने में सपोर्ट करते हैं, उसकी बॉडी के स्ट्रेंथ को बनाए रखने में मदद करते हैं। देखो आगे लिखा है which provides them with structural strength, ये प्लांट की बॉडी को मजबूती प्रदान करते हैं। कौन? जितने भी प्लांट के tissues होते हैं उनका यही काम होता है कि वो प्लांट की बॉडी को मजबूती प्रदान करें, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करें।
Most of these tissues are dead since dead cells can provide mechanical strength. कह रहा है कि भैया प्लांट के अंदर जितने भी tissues होते हैं ना, वो सबसे पहले स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ देने का काम करते हैं, यानी प्लांट को मजबूती देने का काम करते हैं। मजबूती कैसे देते हैं? क्योंकि भाई प्लांट के अंदर जितने भी tissues होते हैं ना, वो ज्यादातर डेड tissues होते हैं। अब तुम बोलोगे भैया डेड tissues कैसे होते हैं, क्यों होते हैं? क्योंकि भाई सेल्स ही डेड होता है प्लांट के अंदर। प्लांट के अंदर डेड सेल्स होंगे, अब डेड सेल्स होंगे तो डेड tissues बनाएंगे ना वो। ऐसा तो है नहीं ना कि जो पहले मर गया वो बाद में जिंदा हो जाएगा, ऐसा तो है नहीं। चलो तो भैया डेड सेल्स क्यों यूज किए जाते हैं, ये भी प्रॉब्लम है, क्योंकि डेड सेल्स ना मैकेनिकल स्ट्रेंथ दे सकते हैं बॉडी को, प्लांट बॉडी को स्ट्रेंथ यानी हार्डनेस प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे जो लिविंग सेल्स होते हैं वो प्लांट बॉडी या एनिमल बॉडी को क्या करते हैं, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, उनकी बॉडी को मजबूत रखने में मदद करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही डेड सेल्स भी मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। और डेड सेल्स की एक और खासियत है कि भैया इनको मेंटेनेंस की जरूरत ही नहीं पड़ती। जो चीज जिंदा नहीं है उसका क्या देख रेख करना, उसका क्या केयर करना, है कि नहीं है। तो ये सब खासियत है, अ, हमारे plant tissues की। अ, plant tissues, अ, कितने होते हैं, कैसे होते हैं, उनके फंक्शंस क्या होते हैं, वो हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक पढ़ लिया है, ठीक है। एक बार रिवाइंड करके देख लेना। अब एनिमल्स की बात करते हैं तो animals on the other hand move around in search of food. अगर हम जानवरों की बात करें तो भाई जानवर हमारे इधर से उधर मूव करते हैं, क्यों? क्योंकि उन्हें खाना चाहिए, उन्हें मेट्स चाहिए, उन्हें सेक्स करने के लिए एक और साथी चाहिए ताकि वो अपनी जो वंशज है उसे बढ़ा पाए, ठीक है। शेल्टर, उन्हें रहने के लिए जगह भी चाहिए। तो एनिमल्स को इन चीजों की जरूरत है जिसके लिए उन्हें चलना फिरना जरूरी है। चलेंगे फिरेंगे नहीं तो ना खाना मिलेगा, ना साथी मिलेगा, ना रहने को घर मिलेगा। दे कंज्यूम मोर एनर्जी। अगर एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स को बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए होता है। अब मुझे ही देख लो, दिन भर बोलता रहता हूँ, है कि नहीं? एनर्जी चाहिए कि नहीं चाहिए? प्लांट्स थोड़ी ना बोलते हैं, तो प्लांट्स के कंपैरिजन में एनिमल्स को ज्यादा एनर्जी चाहिए। Most of the tissues they contain are living. Animal, uh, cells living होते हैं ऑलवेज, ये तो हम जानते हैं कि भाई किसी भी जानवर, चाहे हम हो तुम, हम जानवर की कैटेगरी में ही आते हैं। मैं कहता हूँ ना science की भाषा में तुम जानवर हो, ठीक है। तो कह रहा है कि भैया most of the tissues they contain are living, यानी जो animal tissues होते हैं वो जिंदा होते हैं, वो प्लांट्स की तरह डेड tissues नहीं होते हैं। सो, आगे और बढ़ते हैं हम। Another difference between animals and plants is in pattern of growth. एक और कॉमन डिफरेंस है एनिमल्स और प्लांट्स में, इनका पैटर्न ऑफ ग्रोथ बहुत ज्यादा अलग होता है। यानी प्लांट्स के केवल कुछ ही बॉडी पार्ट्स ऐसे होते हैं जो हमेशा ग्रो करते हैं, जैसे रूट हो गया, स्टेम हो गया और लीफ हो गया। केवल यही तीन पार्ट ऐसे होते हैं जो प्लांट्स में ग्रो करते हैं। लेकिन एनिमल्स में क्या होता है, एनिमल्स के तो सभी बॉडी पार्ट्स हमेशा ग्रो करते हैं। The growth in plants is limited to certain regions. Plants की अगर बात करें तो प्लांट्स की केवल कुछ ही हिस्से बढ़ते हैं, लेकिन एनिमल्स के सभी पार्ट्स यूनिफॉर्मली लगातार ग्रो करते रहते हैं। There are some tissues in plants that divide throughout their life. Plants में क्या होता है ना, प्लांट्स के कुछ ही ऐसे tissues होते हैं जो पूरी लाइफ ग्रो करते हैं, डिवाइड करते हैं, मतलब सेल डिवीजन होगा तो ऑलरेडी वो इंसान या वो जो चीज है वो ग्रो करेगी। There are some tissues in plants that divide throughout their life. Plants में ना कुछ ऐसे भी tissues होते हैं जो पूरी लाइफ डिवाइड करते हैं और ग्रो करते हैं। मतलब कौन से ऐसे tissues होते हैं? रूट्स हो गया, स्टेम हो गया, लीफ हो गया। केवल यही तीन ऐसे होते हैं जो हमेशा throughout their life divide करते रहते हैं और ग्रो करते रहते हैं। और इसी आधार पर There are some tissues in plants that divide throughout their life. Plants में क्या होता है ना, प्लांट्स के कुछ ऐसे tissues होते हैं, tissues का मतलब तो पता है ना, सेल के ग्रुप को हम tissues कहते हैं। हमारी बॉडी भी tissues से मिलकर बनी है और प्लांट्स की बॉडी भी tissues से मिलकर बनी है। तो वही कह रहा है कि भाई प्लांट्स के अंदर कुछ ऐसे tissues होते हैं ना जो throughout their life divide होते रहते हैं, मतलब उनके अंदर सेल डिवीजन होता है जिसकी वजह से उनकी बॉडी ग्रो करती रहती है। केवल तीन ऐसे हिस्से हैं, रूट, स्टेम और लीव्स। याद कर लेना R S L, root, stem और लीव्स तीन ऐसे हिस्से हैं जो पूरी जिंदगी प्लांट्स में ग्रो करते रहते हैं। तुम, अ, स्टेम को काट दोगे ना, फिर से दोबारा स्टेम बढ़ने लगेगा, ग्रो करने लगेगा। These tissues are localised in certain regions. एक बात और है कि भाई ये जो tissues होते हैं, ये जो plant tissues होते हैं जो हमेशा ग्रो करते रहते हैं, रूट, स्टेम और लीव्स, ये केवल सर्टेन रीजन्स, केवल प्लांट के कुछ ही हिस्सों में पाए जाते हैं। प्लांट की पूरी बॉडी ग्रो नहीं करती है। Based on the dividing capacity of the tissues, various plant tissues can be classified as growing और meristematic tissue and permanent tissue. अब इनकी डिवाइडिंग कैपेसिटी के आधार पर प्लांट्स के जो tissues डिवाइड करते हैं और जो नहीं करते हैं, इस बेस पर हम tissues को दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक को हम meristematic tissue कहते हैं। meristematic tissue को तुम ग्रोइंग टिश्यू भी कह सकते हो क्योंकि ये वो हिस्से होते हैं जो लगातार ग्रो करते रहते हैं। meristematic tissue तुम्हें रूट्स में दिखेगा, स्टेम में दिखेगा, लीव्स में दिखेगा, ठीक है। और कुछ तो permanent tissue होते हैं, ये डेड होते हैं, ये ग्रो नहीं करते हैं। Cell growth in animals is more uniform. ये तो रही भाई प्लांट्स की बात कि प्लांट्स के अंदर केवल कुछ ही बॉडी पार्ट्स ऐसे होते हैं जो ग्रो करते हैं, लेकिन अगर हम एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स का जो ग्रोथ होता है वो यूनिफॉर्म होता है, मतलब एनिमल्स के सभी बॉडी पार्ट्स लगातार एक साथ बढ़ते हैं, यूनिफॉर्मली ग्रो करते हैं। There is no such demarcation of dividing and non-dividing regions in animals. Animals में ऐसा कुछ नहीं होता, एनिमल्स में कोई ऐसा पार्ट नहीं होता जो डिवाइड हो रहा हो और ग्रो हो रहा हो, कोई ऐसा पार्ट नहीं होता जो नहीं ग्रो कर रहा हो। सभी पार्ट्स, एनिमल्स के सभी पार्ट्स लगातार ग्रो करते रहते हैं। गॉट इट? समझ में आया? चलो आगे की बात करते हैं कि भाई the structural organisation of organs and organ system is far more specialised and localised in complex animals. ये थोड़ा सा हार्ड वर्ड है, लेकिन कह क्या रहा है, कह रहा है कि भाई जो स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन होता है, मतलब जो बनावट होती है एनिमल्स की, एनिमल के जो ऑर्गन्स होते हैं, जो ऑर्गन सिस्टम होते हैं, वो काफी स्पेशलाइज्ड होते हैं। ऑर्गन मतलब जो हमारी ईयर्स है, नोज है, टंग है, ये सब ऑर्गन्स हैं, ठीक है। तो जो एनिमल्स के ऑर्गन होते हैं, ऑर्गन सिस्टम होते हैं, वो स्पेशलाइज्ड होते हैं, मतलब किसी एक काम के लिए रखे गए होते हैं। जैसे ब्लड एक टिश्यू है, अब ये क्या काम करता है, केवल फूड और ऑक्सीजन को ले जाने ले आने का काम करता है, ठीक है, ये कोई और काम नहीं करता है। Then even in very complex plant, मतलब एनिमल्स जो काम कर सकते हैं, एनिमल के ऑर्गन्स और ऑर्गन सिस्टम केवल स्पेशल काम करते हैं, केवल एक ही काम करते हैं। लेकिन कितना भी अच्छा पेड़ पौधा हो, कितना भी कॉम्प्लेक्स, कितना भी बड़ा प्लांट हो, प्लांट्स में ऐसा नहीं होता है। प्लांट में ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम डिवाइड नहीं होता है और ना ही उनका कोई काम फिक्स होता है। समझ गए? This fundamental difference reflects the different modes of life pursued by these two major group of organisms. और यही कारण है इनके बीच में यही डिफरेंस होने की वजह से। क्या डिफरेंस है कि भाई जो एनिमल्स के ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम होते हैं वो स्पेशलाइज्ड होते हैं, मतलब किसी एक को काम, किसी एक काम को करने के लिए बने होते हैं, लेकिन प्लांट्स में ऐसा नहीं होता है। और यही डिफरेंस है जिस वजह से प्लांट्स और animals different mode of life अपनाते हैं। मतलब प्लांट्स और एनिमल्स की जिंदगी बिल्कुल अलग होती है। प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं, एनिमल्स अपना खाना नहीं बनाते हैं। एनिमल्स दूसरों पर डिपेंड होते हैं। हम जब तक फसल नहीं उगाएंगे तब तक हम नहीं खाएंगे, ठीक है। तो हम प्लांट्स पर डिपेंड होते हैं, लेकिन प्लांट्स किसी पर डिपेंड नहीं होते हैं। और यही कारण है, ये स्पेशलाइजेशन वाला कारण है जिस वजह से ये इनकी लाइफ का जो मोड है वो अलग-अलग है, ठीक है। समझ में आया? Particularly in their different feeding method, जैसा मैंने बताया कि भाई प्लांट और एनिमल में खासतौर पर अंतर कहां पर है, उनके फीडिंग मेथड, उनके खाना खाने के तौर तरीकों पर। जो प्लांट्स होते हैं वो अपना खाना खुद ही बनाकर खुद ही एनर्जी ले लेते हैं, लेकिन एनिमल्स का मेथड ऐसा नहीं है। एनिमल्स को खाना बनाने के लिए, एनर्जी लेने के लिए उन्हें प्लांट्स पर डिपेंड होना पड़ता है, ठीक है। Also they are differently adapted for a sedentary existence on one hand and active locomotion on the other. कह रहा है कि भाई और एक और डिफरेंस है, यहां पर डिफरेंस ही डिफरेंस बता रहा है, प्लांट और एनिमल में डिफरेंस क्या है वही बता रहा है, ठीक है, ताकि तुम समझ पाओ कि भाई प्लांट और एनिमल के tissues अलग-अलग होते हैं, वो सेम टाइप ऑफ tissues से नहीं बने होते हैं।
ठीक है, कह रहा है कि जो प्लांट्स होते हैं वो सेडेंट्री एग्जिस्टेंस लाइफ जीते हैं। सेडेंट्री एग्जिस्टेंस का मतलब एक जगह खड़े रहकर या एक जगह बैठकर अपनी पूरी जिंदगी चलाना। प्लांट्स एक जगह फिक्स होते हैं और उनकी पूरी लाइफ वहीं उसी जगह पर कट जाती है। लेकिन एनिमल्स में ऐसा नहीं होता है। एनिमल्स लोकोमोशन करते हैं, एक्टिव लोकोमोशन करते हैं, वो एक जगह से दूसरे जगह पलायन यानी माइग्रेशन करते रहते हैं। Contributing to this difference in organ system design. और यही कारण है कि भाई प्लांट का जो ऑर्गन सिस्टम है वो बिल्कुल अलग है एनिमल्स के मुकाबले। एनिमल्स के पास पैर हैं, हाथ हैं, ताकि वो एक जगह से दूसरी जगह पर च-, जा सकें, आ सकें। लेकिन प्लांट्स में ऐसा नहीं होता। प्लांट्स के ऑर्गन सिस्टम इस तरीके से नहीं बनाए जा सकते कि वो कहीं पर एक जगह से दूसरी जगह पर चले जाएं। ठीक है, इतना तो समझ में आ गया होगा। It is with reference to these complex animal and plant bodies that we will now talk about the concept of tissues in some detail. अब भाई एनिमल्स और प्लांट के बॉडी में इतना सारा, इतना सारा अंतर होता है और ये डिफरेंस उनके tissues की वजह से होता है। और यही कारण है कि अब हम इस चैप्टर में tissues के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो पेज नंबर 1 को पढ़ने के बाद ना हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन जरूर आया होगा कि व्हाट इज अ टिश्यू, ये टिश्यू क्या होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में 1 मार्कर क्वेश्चन पूछ सकता है। अच्छा, अगर कोई आपसे ऐसे मुंह से पूछे, वर्बली पूछे ना, तो आप बता सकते हो कि भाई टिश्यू क्या है, ग्रुप ऑफ सेल्स को हम tissues कहते हैं। लेकिन अगर एक नंबर पाना है तो तुम ग्रुप ऑफ सेल्स नहीं कहोगे, तुम क्या कहोगे? कहोगे कि भाई group of cells that have same structure and work for a specific function, यानी ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स जिनकी बनावट बिल्कुल एक जैसी होती है, जो दिखने में बिल्कुल एक जैसे होते हैं और वो सभी सेल्स मिलकर किसी एक काम को कर रहे होते हैं। ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स को हम tissues कहते हैं। जैसे हम इंसानों के अंदर नर्वस टिश्यू होता है, नर्वस टिश्यू के अंदर जितने भी सेल्स होते हैं ना वो बिल्कुल एक जैसे दिखते हैं और जितने भी नर्व सेल्स हैं वो सभी मिलकर केवल मैसेजेस को ले जाना और ले आने का काम करते हैं। तो ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स को हम tissues कहते हैं जो दिखने में एक जैसे हों और काम भी एक ही करते हों। ठीक है, समझ में आया? चलो क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं। What is the utility of tissues in multicellular organisms? यानी आप बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपसे पूछ रहा है कि भाई जितने भी मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, चाहे तुम हो, हम हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, कोई भी हो, जितने भी मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर जितनी भी tissues होती है उनका क्या काम होता है, उनकी यूटिलिटी क्या होती है। तो याद रखना मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो tissues होते हैं ना वो क्या-क्या करते हैं। सबसे पहले तो वो स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। क्या करते हैं? स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, यानी शरीर को मजबूती प्रदान करते हैं। दूसरा, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, यानी शरीर को बनाने में भी इनकी जरूरत पड़ती है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ। ठीक है, शरीर को चलाने में इनकी जरूरत पड़ती है। और third thing, division of labour, division of labour, यानी कि भाई जितने भी यूनिसेलुलर होते हैं, जिनके बॉडी में केवल एक ही सेल होता है, तो उनके पास तो ऑप्शन ही नहीं है, वही एक ही सेल को सब कुछ काम करना है। लेकिन हमारे बॉडी में, हम मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में बहुत सारे tissues हैं, इसलिए वो अपना अपना काम क्या करते हैं, डिवाइड कर लेते हैं, डिवीजन कर लेते हैं। तो ये तीन काम होते हैं मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर। Tissues क्या क्या काम करते हैं, स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं और डिवीजन ऑफ लेबर भी करते हैं, यानी काम को बांटते हैं। जैसे ब्लड tissues का काम है क्या, ऑक्सीजन और फूड को कैरी आउट करना। नर्व्स टिश्यू का काम है मैसेजेस को पहुंचाना। ऐसे ही डिवीजन ऑफ लेबर हो गया, ठीक है। हमारा 6.2 टॉपिक नंबर और इस चैप्टर का दूसरा टॉपिक है कि भाई साहब हम इस टॉपिक में plant tissues के बारे में पढ़ने वाले हैं। जितने भी plant tissues होते हैं दो तरीके के होते हैं, मैं पहले आपको बता दूंगा। सबसे पहला है meristematic tissue और दूसरा है permanent tissue, ठीक है। सबसे पहले हम meristematic tissue जानेंगे क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, परमानेंट वाले से तो बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो भैया meristematic tissue को करने से पहले हम करेंगे एक एक्टिविटी, एक्टिविटी नंबर 6.1, ताकि तुम्हें meristematic tissue बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। Directly will go to activity. तो अब हम करेंगे एक्टिविटी नंबर 6.1 और इस एक्टिविटी में मैं आपको क्लियरली बता दूं कि हम क्या पढ़ रहे हैं। हम पढ़ रहे हैं meristematic tissue, meristematic tissue, meristematic tissue. ये एक तरीके के plant tissues होते हैं, ठीक है। तो meristematic tissues क्या हैं, कहां पाए जाते हैं और उनका क्या काम होता है, वो हम इस एक्टिविटी से जान लेंगे। करना क्या है आपको, number 1, take 2 glass jars and fill them with water. आपको दो ग्लास लेना है और उन दोनों ग्लासेस में आपको पानी भर देना है। जैसे देख रहे हो मैंने भर दिया है, पूरा फुल पानी कर दिया है मैंने, पूरा पूरा पानी भर दिया है मैंने। अब क्या करना है, दूसरा step, take 2 onion bulbs and place one on each jar. आपको क्या करना है, अब ये दो प्याज ले लो आप, आपने ग्लास लिया और ग्लास के ऊपर आपको दो प्याज रख देना। ये देखो जैसे मैंने प्याज रखा हुआ है दोनों के ऊपर, और ध्यान रहे कि ये जो ओनियन का जो नीचे वाला टिप है ना, वो थोड़ा थोड़ा पानी में डूबा हो, थोड़ा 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 ये जो ओनियन के रूट्स हैं वो पानी में डूबे हुए होने चाहिए, ठीक है। चलो हमने रख दिया ऐसा। फिर क्या करना है हमें, third step, observe the growth of roots in both the bulbs for few days. अब आपको क्या करना है, कुछ दिन ऐसे ही छोड़ देना है और रोज आपको चेक करना है कि भाई साहब ये जो प्याज के रूट्स हैं ये कितने लंबे होते जा रहे हैं। आपको इनको मेजर करना है। आप अपना जो स्केल होता है आप उससे मेजर कर सकते हो या किसी भी मेजरिंग टेप से आप इसको मेजर कर सकते हो। तो आपको 2-3 दिन तक देखना है, measure the length of roots for day 1, 2 and 3। आपको 3 दिन तक इनके रूट्स को मेजर करना है कि भाई पहले दिन इनकी कितनी लेंथ थी, दूसरे दिन ये कितने बढ़ गए, तीसरे दिन ये कितने लंबे हो गए, आपको मेजर करना है और एक जगह नोट डाउन करना है। नाउ फिफ्थ स्टेप क्या है कि ऑन डे 4, 3 दिन तक तो हमें लगातार मेजर करना है कि इन रूट्स की जो लंबाई है वो कितनी हो गई, ठीक है। उसके बाद चौथे दिन हमें क्या करना है, cut the root tips of the onion bulb in the jar 2 by about 1 centimetre. भाई 3 दिन तक तुम मेजर करना इसे, और चौथे दिन तुम्हें क्या करना है, चौथे दिन जो दूसरा वाला जार है, जो दूसरा वाला ग्लास है, इस ग्लास की जो रूट्स हैं, ये जो ये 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 जो जड़ें दिख रही है ना तुम्हें, लगभग 1 सेंटीमीटर कैंची लेकर नीचे से काट दो। और उसके बाद क्या करो, observe the growth of root in both the jars and measure their length each day for 5 more days. अब आपको काटने के बाद, इन रूट्स को काटने के बाद ना, फिर से इन दोनों ग्लासेस के रूट्स की लंबाई मेजर करना स्टार्ट करो। अगले 5 दिन तक मेजर करो और ऑब्जर्व करो कि क्या इसकी लंबाई बढ़ती है, ये जो फर्स्ट वाला ओनियन है, क्या इसकी जो रूट्स हैं इसकी लंबाई बढ़ रही है, क्या जो दूसरा वाला रूट्स है इसकी भी लंबाई बढ़ रही है क्या। आपको यही ऑब्जर्व करना है और टेबल में भरना है। तो भैया जब मैंने ये एक्टिविटी करी थी ना, तो क्या दिखा मुझे, मैंने जब डे 1 में ऑब्जर्व किया तो डे 1 में भी ये 3 सेंटीमीटर था और जार 2 का भी जो ओनियन था वो भी, उसके भी रूट्स 3 सेंटीमीटर थे। डे 2 में ये थोड़ा सा बढ़ गए और 3.5 सेंटीमीटर हो गए और जार 2 में भी सेम हुआ 3.5 सेंटीमीटर। डे 3 में हमने फिर से देखा कि थोड़ा ये और बढ़ गए, फिर से हमने जार 2 में देखा तो हमने देखा कि ये लगातार एक जैसे ही बढ़ रहे हैं। लेकिन डे 4 में हमने क्या किया, हमने जार 1 को तो टच किया नहीं, इसलिए जार 1 तो हमारा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, लेकिन जार 2 बेचारे के मैंने नीचे ऐसे काट दिया, तो भाई अब ये नहीं बढ़ेगा, अब ये इसी पे रुक जाएगा। डे 5 में भी हमने देखा तो ऊपर वाला तो बढ़ रहा था लेकिन नीचे वाला वहीं पर रुक गया था। अब तुम सोच रहे होगे कि भैया ये रुक क्यों गया, इसे तो बढ़ना चाहिए ना। बिल्कुल बढ़ना चाहिए, लेकिन रुक क्यों गया इसका आंसर मैं देता हूं। Which of the two onions has longer roots. मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दो कि जब हमने दूसरे वाले जार का ये कैंची लेकर नीचे से रूट्स को कट कर दिया, तो अब तुम बताओ कि इन दोनों में से कौन से जार का जो रूट है वो लंबा होगा और क्यों होगा। तो ऑब्वियस सी बात है जो फर्स्ट ओनियन है उसके रूट्स लंबे होंगे। क्यों? क्योंकि जो डिवाइडिंग सेल होता है, डिवाइडिंग सेल किसे कहते हैं हम, हम apical meristem, meristematic tissue का एक तरीके का टाइप है ये। meristematic tissue 3 तरीके के होते हैं, apical meristem, इंटरकैलरी meristem और लैटरल मेरिस्टेम। ठीक है, तो ये कह रहा है कि भाई जार 1 का जो रूट है वो ज्यादा लंबा होगा। क्यों? क्योंकि जार 1 में ना जो डिवाइडिंग सेल होते हैं जिसको हम apical meristem कहते हैं वो रूट के नीचे प्रेजेंट होते हैं। ये रूट के नीचे प्रेजेंट होते हैं तो ये लगातार इसको लंबे करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे। लेकिन जब हमने दूसरे वाले जार में apical meristem को क्या कर दिया, हमने कट कर दिया, तो अब क्या होगा, अब ये नो डिवाइडिंग टिश्यू, अब apical meristem तो यहां पर है नहीं, इससे इसकी लंबाई भी नहीं बढ़ेगी। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, do the roots continue growing even after we have remove the tip. दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि जब हमने जार टू के रूट्स को कट कर दिया तो क्या ये जो रूट्स हैं ये लगातार बढ़ते रहे क्या? नहीं, ऐसा तो नहीं हुआ। No, they can not continue growing, ये बढ़ नहीं रहे थे। क्यों? This is because the apical meristematic tissue essential for their growth is present on tips. एक बात मैं आपको बता दूं कि जब हमने इस जार टू के रूट्स को कट कर दिया तो भाई रूट्स के एकदम नीचे वाले हिस्से में apical meristem होता है। जब हमने इसको कट कर दिया तो apical meristem तो नीचे गिर गया, तो अब ये ग्रो नहीं करेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, why would the tips stop growing in jar two after we cut them. जब हमने इनके रूट्स को काट दिया तो इनके रूट्स बढ़ना बंद क्यों हो गए, ये पूछ रहा है आपसे। जो जार टू था, जब इनके रूट्स को हमने कट किया तो ये जो रूट्स है ना ये बढ़ेंगे नहीं, ऐसा क्यों होता है? When the root tips are cut, the apical meristem जो नीचे प्रेजेंट होते हैं यही रिस्पॉन्सिबल होते हैं रूट के लंबाई को बढ़ाने के लिए। जब हमने कट कर दिया तो apical meristem तो नीचे गिर गया, तो भाई अब ये इसकी लंबाई नहीं बढ़ेगी। तो गॉट इट। तो एक्टिविटी नंबर 6.1 ने हमें एक चीज सिखाया कि भाई meristematic tissues जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो ग्रोथ में हेल्प करते हैं, वो प्लांट के लंबाई चौड़ाई ये सारी चीजें बढ़ाने में मदद करते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं और आपको डिटेल में बताते हैं कि meristematic tissue क्या होते हैं और ये कितने तरीके के होते हैं। सो, एक्टिविटी तो हमने कर ली, अब हम पढ़ेंगे first type of plant tissue यानी meristematic tissue के बारे में। और एक चीज मैं आपको क्लियरली बता दूं कि इस वीडियो में ना हम केवल plant tissues के बारे में पढ़ेंगे। plant tissues दो होते हैं, पहला हमारा meristematic tissue होता है और दूसरा हमारा permanent tissue होता है। कौन सा? Permanent tissue. हम meristematic tissues क्या होते हैं, इनके क्या काम होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, permanent tissue क्या होते हैं, इनका क्या काम होता है, ये कितने टाइप्स के होते हैं, ये हम इस वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है, सबसे पहले meristematic tissue जानते हैं, क्या होते हैं meristematic tissues और उनका क्या काम होता है। देखो साफ-साफ लिखा गया है कि meristematic tissues are responsible for growth in plants. Plant grow करते हैं, हम कभी छोटा सा पौधा कहीं लगा देना तो वो कुछ दिन बाद धीरे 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 बड़ा होने लगता है। ये क्यों होता है? This is due to meristematic tissue. Meristematic tissue ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं प्लांट को बढ़ने में। ऐसा क्यों होता है? क्यों केवल meristematic tissue ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं प्लांट की ग्रोथ में? क्योंकि cells in these tissues can divide and form new cells. क्योंकि meristematic tissue ना जिन सेल्स से मिलकर बने हुए हैं वो लगातार डिवाइड करते रहते हैं, लगातार एक सेल, दो सेल, तीन सेल, चार सेल ऐसे डिवाइड करते रहते हैं और नए सेल्स बनाते हैं।
यही कारण है कि प्लांट के जिन हिस्सों में meristematic tissues पाया जाता है वो लगातार क्या करते रहते हैं, वो लगातार ग्रो करते रहते हैं, ठीक है। अच्छा, इतना तो तुम्हें पता होगा ना कि प्लांट का कौन सा हिस्सा ग्रो करता है। केवल तीन, एक तो हो गया हमारा रूट, दूसरा हो गया हमारा स्टेम और तीसरा हो गया हमारे पत्तियाँ यानी लीफ। भाई केवल यही तीन चीजें प्लांट के अंदर जो लगातार ग्रो करता है, बाकी अपना वही साइज एंड शेप रखते हैं, ठीक है। तो अच्छा एक बात बताओ मुझे, केवल रूट, स्टेम और लीफ केवल यही प्लांट के अंदर क्यों ग्रो करते हैं? कोई तो कारण होगा ना। बिल्कुल कारण है। देखो क्या कारण है, plant growth occurs in only those regions where these tissues are present. केवल रूट, स्टेम और लीफ के अंदर ही ये meristematic tissues पाए जाते हैं, इसी वजह से केवल यही तीन हिस्सा बढ़ता है और प्लांट का और कोई भी हिस्सा ग्रो नहीं करता है, ठीक है। तो meristematic tissues क्या होते हैं, इनका क्या काम होता है और प्लांट की ग्रोथ में ये कैसे मदद करते हैं, ये हमने देख लिया। सो, अब हम टाइप्स ऑफ meristematic tissues पढ़ेंगे। देखो meristematic tissues को किन बेस पर डिवाइड किया गया है। meristematic tissue ना प्लांट के अलग-अलग रीजन में पाए जाते हैं। कभी ये शूट यानी स्टेम में पाए जाएँगे, कभी ये रूट्स में पाए जाते हैं। तो इनके प्लेस के अकॉर्डिंग, ये जिस जगह पर पाए जाते हैं उस अकॉर्डिंग मेरिस्टेम तीन तरीके के हो सकते हैं। सबसे पहला हमारा apical meristem, दूसरा इंटरकैलरी मेरिस्टेम और तीसरा हमारा लैटरल मेरिस्टेम होता है। अब apical meristem कहां पर पाया जाता है कि इसका नाम एपिकल पड़ गया, इसका नाम इंटरकैलरी क्यों पड़ा, ये कहां पर पाया जाता है कि इसका नाम इंटरकैलरी पड़ गया, लैटरल मेरिस्टेम कहां पाया जाता है प्लांट के अंदर। तो ये सबको हम एक एक करके पढ़ेंगे। सो meristematic tissues हमने देखा तीन तरीके के होते हैं, जिनमें सबसे पहला है हमारा apical meristem. अच्छा एक बहुत मजेदार बात बताऊं मैं तुम्हें, जब भी तुम meristematic tissues के टाइप्स को पढ़ रहे हो ना, तो केवल दो चीज याद रखो हमेशा कि जो ये वाला टाइप ऑफ meristematic tissue है इसका काम क्या है, यानी इसका फंक्शन क्या है, ये क्या काम करता है प्लांट के अंदर। और दूसरा आपको ये याद रखना है कि ये प्लांट के अंदर कहाँ पाए जाते हैं। आपको तीनों टाइप ऑफ meristematic tissue में केवल आपको उनका फंक्शन और लोकेशन पता करना है। चलो पता करते हैं। Apical meristem is present at the growing tips of stems and roots. Location तो बता दिया, कह रहा है कि जो apical meristem है ये कहां पाया जाता है, at the tips of stems and roots, यानी स्टेम्स और रूट के एकदम किनारे पर, यहां पर एकदम स्टेम के किनारे पर। And increases the length of the stem and the root. और क्या काम करते हैं ये apical meristem, ये स्टेम के किनारे एकदम किनारे पर पाए जाते हैं, ये रूट्स के एकदम किनारे यहां पर पाए जाते हैं और क्या करते हैं, इनकी लेंथ को बढ़ाते हैं। स्टेम यानी हमारा जो प्लांट का स्टेम होता है वो लंबा होता है, वो क्यों होता है, वो apical meristem की वजह से होता है। रूट्स जो प्लांट की जड़ें होती हैं वो धीरे-धीरे बड़ी होती जाती हैं, ये क्यों होता है, this is also due to Apical meristem. समझ में आया? अरे अब तो इस गधे को भी समझ में आ गया भाई कि apical meristem का फंक्शन क्या है। ये लंबा करता है स्टेम और रूट को। लोकेशन क्या है? ये स्टेम और रूट के टिप्स यानी किनारे पर पाए जाते हैं। मुझे सब समझ में आ रहा है माँ। गधे ने भी बोल दिया, समझ में तो आ ही रहा होगा बिल्कुल। चलो ऐसा मैं समझना, मैं तुम्हें गधा बोल रहा हूँ। Now second type of meristematic tissue जिसे हम लैटरल मेरिस्टेम कहते हैं। वही दो चीज पढ़ेंगे कि भाई ये जो meristematic tissue है, ये second type of meristematic tissue है ना, आपको बस वही दो चीज पता करनी है कि इनका काम क्या है, यानी इनका फंक्शन क्या है, और सेकंड थिंग भाई साहब का लोकेशन क्या है, ये कहाँ पाए जाते हैं प्लांट के अंदर। ठीक है, सबसे पहले इनके फंक्शन के बारे में देखते हैं कि द गर्थ, गर्थ मतलब होता है मोटाई, चौड़ाई, ठीक है, समझ रहे हो ना। The girth of the stem और root increases due to lateral meristem. Lateral meristem को एक और नाम दे सकते हैं हम, हम इसे कैम्बियम भी कहते हैं। ठीक है, याद रखना लैटरल मेरिस्टेम कैम्बियम भी कहलाता है। काम क्या होता है? ये प्लांट को चौड़ा करता है। ये देखो लिखा है ना, थिकनेस को बढ़ाता है, गर्थ को बढ़ाता है। प्लांट मोटे होते हैं, ये मोटापा क्यों होता है? लैटरल मेरिस्टेम की वजह से। ठीक है, लैटरल मेरिस्टेम इन्हें क्या करता है? एकदम विटामिन देने का काम करता है। जैसे ही विटामिन देता है ये प्लांट क्या करता है, ये एकदम मोटे हो जाते हैं, चौड़े हो जाते हैं। ठीक है, रूट्स भी मोटे होते हैं, ये भी लैटरल मेरिस्टेम की वजह से होता है। और ये लैटरल मेरिस्टेम कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं वैस्कुलर रीजन में। वैस्कुलर रीजन कहाँ है भाई? देखो मैं आपको बता दूं कि प्लांट्स के अंदर दो पाइप होती हैं जिसको हम जाइलम और फ्लोएम कहते हैं। ये खाना ले जाने और ले आने के लिए होती है। अब ये जाइलम फ्लोएम जिस हिस्से में पाए जाते हैं बस उसी को हम वैस्कुलर रीजन कहते हैं। कहां पर? वैस्कुलर रीजन कहते हैं हम इसे। तो भाई ये जो हमारा लैटरल मेरिस्टेम है ये कहाँ पाया जाता है? वैस्कुलर रीजन यानी बीच में पाया जाता है। और कहां पर पाया जाता है? कॉर्क कैम्बिया। कॉर्क कैम्बिया का मतलब क्या होता है? आपने देखा होगा कि कोई भी प्लांट का छिलका होता है, बार्क जिसे हम कहते हैं, ठीक है, कॉर्क भी हम कहते हैं। तो बस इसी छिलके के नीचे एक हिस्सा होता है जिसको हम कॉर्क कैम्बिया कहते हैं। तो कॉर्क कैम्बिया में भी ये लैटरल मेरिस्टेम पाया जाता है। तो फंक्शन क्या है हमने जान लिया कि भाई ये प्लांट के थिकनेस को बढ़ाता है, मोटाई को बढ़ाता है। इनका लोकेशन क्या है? इनका लोकेशन भी हमने जान लिया कि ये कहाँ पाए जाते हैं, ये वैस्कुलर रीजन या कॉर्क कैम्बिया में पाए जाते हैं। सो ये हमारा second type of meristematic tissues था जिसके बारे में हमने पढ़ लिया, हम, हमने इनके फंक्शन और लोकेशन दोनों को जान लिया। Now we will move to third type of meristematic tissue और अगेन हम इस meristematic tissue के फंक्शन को जानेंगे और इनका लोकेशन कहाँ पर होता है ये भी हम जानेंगे। Got it? सबसे पहले फंक्शन को जानते हैं कि intercalary meristem is the meristem at the base of the leaves और इंटरनोड्स। पहले लोकेशन बता रहा है, ये कह रहा है कि भाई जो इंटरकैलरी मेरिस्टेम होते हैं वो कहां पर पाए जाते हैं, at the base of the leaves. Base of the leaves यानी ये एकदम जहां से पत्तियां उगी होती है ना, ये वाला जो हिस्सा होता है, ये, ये वाला हिस्सा, बस यहीं पर आपको इंटरकैलरी मेरिस्टेम मिल जाएगी। और कहां पर, इंटरनोड्स। इंटरनोड्स किसे कहते हैं, ये, ये जो स्टेम का ये वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा है, ये इंटरनोड्स कहलाता है, ठीक है। तो इंटरकैलरी मेरिस्टेम पत्तियों के एकदम नीचे जहां से पत्तियां उगी होती हैं, जहां से पत्तियां ग्रो करती हैं, वहां पर पाया जाता है। और दूसरा इंटरनोड्स पर पाया जाता है। और क्या काम करता है, इनका फंक्शन क्या है, ये पत्तियों के नीचे रहकर उन्हें इलोंगेट करने का काम करता है, उन्हें खींचने का काम करता है, उन्हें लंबा बनाता है। जो apical meristem है वो स्टेम और रूट्स के किनारे पर पाया जाता है। इंटरकैलरी जो मेरिस्टेम है वो पत्तियों के नीचे और स्टेम के एकदम इंटरनोड्स पर पाया जाता है। और क्या करता है, इन्हें लंबा करता है। समझ में आया, कोई दिक्कत तो नहीं है। इलोंगेट का मतलब होता है खींचता है। तो these all are the three types of meristematic tissue. अब हम चलते हैं ये जानने कि भाई meristematic tissues जिन सेल्स से मिलकर बने हैं वो सेल दिखने में कैसे हैं। मतलब सेल्स तो नॉर्मली होते हैं, लेकिन कुछ तो खासियत होगी ना मेरिस्मेटिक सेल्स की जो वो इतने तेज तरीके से डिवाइड करते हैं। चलो जानते हैं। सबसे पहले cells of this tissue are very active. एक बात मैं आपको बता दूं कि भाई meristematic tissue के अंदर जो भी सेल्स होगा वो काफी एक्टिव सेल होगा, लगातार डिवाइड करता रहता है, लगातार डिवाइड करता रहता है, नए सेल्स बनाता रहता है। और दूसरी चीज, इनके साइटोप्लाज्म काफी डेंस होती है, यानी जो मेरिस्मेटिक सेल्स होते हैं उनका जो साइटोप्लाज्म होता है ना वो बहुत ज्यादा गाढ़ा होता है। आपको पता है साइटोप्लाज्म एक चिपचिपा पदार्थ होता है, एकदम ग्लूई, ग्लूई सब्सटेंस होता है, ठीक है। तो मेरिस्मेटिक सेल के अंदर जो साइटोप्लाज्म पाया जाता है वो काफी डेंस होता है, मतलब काफी गाढ़ा होता है। और एक और चीज है कि मेरिस्मेटिक सेल्स के जो सेल वॉल है वो काफी पतले होते हैं, ठीक है। और सेकेंड थिंग कि इनकी न्यूक्लियस दिखती रहती है। आप देख रहे हो कितने बड़े-बड़े न्यूक्लियस दिखते हैं, प्रोमिनेंट न्यूक्लियाई। प्रोमिनेंट का मतलब हमें साफ-साफ न्यूक्लियस दिख सकता है। तो मेरिस्मेटिक सेल्स क्या होते हैं, सबसे पहले ये काफी एक्टिव होते हैं, लगातार डिवाइड करते रहते हैं। इनका साइटोप्लाज्म काफी घना होता है, काफी डेंस होता है। तीसरी चीज, इनके सेल वॉल पतले होते हैं। चौथी चीज, न्यूक्लियस प्रोमिनेंट होता है, यानी न्यूक्लियस को हम साफ-साफ देख सकते हैं। और एकदम last, they lack वैक्यूल्स। और इन सेल्स के अंदर बिल्कुल भी खाली जगह नहीं होती है, इनके अंदर वैक्यूल्स नहीं होता है। अब यहां से एक क्वेश्चन बन सकता है कि भाई साहब मेरिस्मेटिक सेल्स के अंदर वैक्यूल्स क्यों नहीं होते हैं? Why vacuoles are absent in meristematic cells? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछ सकता है। तो आंसर क्या होगा आपका कि भाई मेरिस्मेटिक टिश्यू के अंदर वैक्यूल्स यानी खाली जगह इसलिए नहीं होती है क्योंकि उन्हें न तो फूड मटेरियल स्टोर करना होता है, न तो वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालना होता है। आपको एक चीज मैं बता दूं कि जो वैक्यूल्स होते हैं वो क्या काम करते हैं, वो खाने को इकट्ठा करते हैं। मेरिस्मेटिक टिश्यू न तो खाने को इकट्ठा करता है और न तो वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालता है। क्यों? क्योंकि भाई इनके जो सेल्स होते हैं वो लगातार डिवाइड करते रहते हैं, ये नए सेल्स बनाते रहते हैं, तो जो फूड मटेरियल है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, तो स्टोर करके कुछ भी नहीं रखना होता इन्हें, इसलिए इन्हें वैक्यूल्स की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, तो this is the reason why vacuoles are absent in meristematic cells. चलो, तो हमने मेरिस्मेटिक टिश्यू यानी जो first type of plant cell था उसके बारे में डिटेल में पढ़ लिया कि भाई वो क्या होते हैं, कितने तरीके के होते हैं। अब हम second type of plant tissue पढ़ेंगे जिसको हम permanent tissue कहते हैं। अब सबसे पहले आप ये जानो कि ये permanent tissue बने कैसे, ये प्लांट के अंदर आए कहां से, उसके बाद मैं बताऊंगा कि ये permanent tissue क्या है। ठीक है, देखो सबसे पहले यहां पर साफ-साफ लिखा गया है, ये लाइन बहुत ही ध्यान से पढ़ना। कह रहा है कि जो मेरिस्मेटिक tissues होते हैं, जो ग्रोइंग tissues होते हैं, जिनको हम first type of plant tissue कहते हैं, जिनके बारे में हमने पढ़ लिया है, ये meristematic tissues takes up a specific role and lose the capacity to divide. कह रहा है कि जब meristematic tissues अपना काम छोड़कर, meristematic tissue का क्या काम होता है, इनका काम होता है सेल को डिवाइड करने का, जब ये अपना काम छोड़कर कोई दूसरा स्पेसिफिक काम करने लगे, क्या काम करने लगे, ये केवल प्लांट को सपोर्ट करने का काम करने लगे, और इनकी जो सेल डिवीजन की जो कैपेसिटी है, जिस वजह से ये सेल को डिवाइड करते हैं, जब ये सेल को डिवाइड करना बंद कर देते हैं और प्लांट को सपोर्ट करने लगते हैं, तब यही मेरिस्मेटिक tissues को हम permanent tissues कहते हैं। ठीक है, समझ में आया? मेरिस्मेटिक टिश्यू जब सेल डिवीजन की कैपेसिटी को खो देता है तब जाकर ये permanent tissue कहलाता है। ठीक है, this process of taking up a permanent shape, size and a function is called differentiation. ये जो meristematic tissues है ना, जब ये permanent tissue में कन्वर्ट होता है ना, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को हम डिफरेंशिएशन कहते हैं। ठीक है, the process of Taking up a permanent shape. जब meristematic tissues किसी परमानेंट शेप, साइज और फंक्शन को एडॉप्ट कर लेते हैं, अपना लेते हैं, तो इस चीज को हम डिफरेंशिएशन का नाम देते हैं। ठीक है, सिंपल सी भाषा में जब हमारे meristematic tissue permanent tissue में कन्वर्ट होते हैं तो इस प्रोसेस को हम डिफरेंशिएशन का नाम देते हैं। ठीक है, समझ में आया? तो यहां से हमें एक चीज तो पता चल गई कि भाई meristematic tissues ही डिफरेंशिएट होकर बदल कर permanent tissue बन जाते हैं। permanent tissue कहीं अलग से नहीं आया हुआ है। ठीक है, समझ में आया? अब देखो permanent tissue का यहां पर तुम्हें कुछ प्रॉपर्टीज दिख रही होगी। permanent tissue का एक सेल वॉल होता है, आप देख रहे हो यहां पर सेल वॉल है। ठीक है, वैक्यूल भी होता है, इनके अंदर काफी खाली जगह होता है क्योंकि इन्हें डिवाइड तो करना नहीं है, इन्हें खाने को इकट्ठा करना है, इसलिए इनके अंदर वैक्यूल होता है। meristematic tissue के अंदर वैक्यूल नहीं होता, ये मैंने आपको बताया था। तीसरी चीज, इनके अंदर इंटरसेलुलर स्पेस भी बहुत ज्यादा होता है, इनके सेल्स के बीच में जगह होती है। ठीक है, तो permanent tissue तो समझ गए, नहीं समझे चलो एक एक्टिविटी से समझाता हूं, वहां पर आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा। सो एक्टिविटी नंबर 6.2, और इस एक्टिविटी में हमें क्या करना है, इस एक्टिविटी में हमें प्लांट स्टेम के अंदर कितने तरीके के सेल्स पाए जाते हैं केवल हमें यही पता करना है। इसके लिए हम ये केवल हम लैब में कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि इसके लिए हमें माइक्रोस्कोप की भी जरूरत पड़ेगी। चलो एक्टिविटी नंबर 6.2, इस एक्टिविटी में मैं आपको दिखाऊंगा कि भाई permanent tissue कितने तरीके के होते हैं। ठीक है, आप प्लांट स्टेम के अंदर permanent tissue को कहां पर देख सकते हैं, ये सब मैं आपको ये इस एक्टिविटी में दिखाने वाला हूं। क्या करना है आपको, सबसे पहली चीज, सबसे पहला step, take a plant stem and with the help of your teacher cut into very thin slices और सेक्शन। आपको क्या करना है, आपको एक प्लांट का स्टेम लेना है, जैसे मैंने ये प्लांट ले लिया है। अब इस प्लांट के स्टेम को ना तुम ऐसे ये पतला सा काट लो, यहां पर एक दो काट लो, एक ही काट लो, जैसे देखो मैंने एक यहां पर काट लिया है। अब उसके बाद क्या करना है, second step, now stain the slices with safranin. आपने ये जो पतला सा हिस्सा काटा है स्टेम का, ये देखो ये स्टेम का पतला सा हिस्सा है, ठीक है, हमने जो काटा है। अब इसको क्या करना है, इसके ऊपर आपको सैफ्रानिन सोल्यूशन डालना है। सैफ्रानिन सोल्यूशन क्या कर-, काम करते हैं, ये इस, अम, इस, इस स्टेम के सेक्शन को, ये जो छोटा सा पतला सा हमारा स्टेम का स्लाइस है ना, इस पर ये दाग लगाते हैं, स्टेनिंग करते हैं, जिसकी वजह से ये हमें माइक्रोस्कोप के अंदर आसानी से दिख सके। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करो, ये प्लांट स्टेम काटो, काट कर इसमें सैफारिन सोल्यूशन डाल दो एक दो बूंद, और उसके बाद इस स्लाइस को, ये जो पतला सा तुमने टुकड़ा काटा है प्लांट स्टेम का, इसको तुम्हें कहां पर रखना है, इसको तुम्हें ये जो हमारा, अ, ग्लास स्लाइड है, ये जो स्लाइड है, ये तुम्हें केमिस्ट्री लैब या बायो लैब कहीं भी मिल जाएगा, ग्लास स्लाइड पर उठाकर रख दो।
और तुम्हें सिर्फ एक दो बूंद ग्लिसरीन इसके ऊपर डाल देना है, ठीक है। तुमने इतना कर लिया, एक दो स्टेप पूरा हो गया। थर्ड स्टेप अब क्या करना है, तुम्हारा काम पूरा हो गया है, बस इस ग्लास स्लाइड के ऊपर एक कवर स्लाइड डाल दो और माइक्रोस्कोप के अंदर रख कर देखो, देखो तुम्हें क्या दिखाई देता है। तुम्हें कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई देगा। ये जो पूरा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ना तुम्हें, बिल्कुल ऐसा ही तुम्हें माइक्रोस्कोप के अंदर दिखाई देगा। अब तुम पता लगाओ कि भाई ये कौन से कौन से तरीके के सेल्स होते हैं। मैं तुम्हें बताता हूं, तुम ऐसा स्ट्रक्चर कुछ देखोगे यहां पर, ठीक है। कुटिकल, कुटिकल का मतलब क्या होता है? कुटिकल का मतलब ये, आ, ये जो बाहर का छिलका होता है, प्लांट्स का जो बाहर वाला छिलका होता है, इसको हम कुटिकल कहते हैं, ठीक है। एपिडर्मिस, एपिडर्मिस का मतलब भी क्या होता है, वो जो पतली सी झिल्ली की तरीके से लेयर होती है उसको हम एपिडर्मिस कहते हैं। कॉलेनकाइमा, ये जो ऊपर वाला सेल है ये कॉलेनकाइमा कहलाता है। पैरेन्काइमा, ये जो नीचे वाला सेल है ये पैरेन्काइमा कहलाता है। ये सभी permanent tissue के टाइप्स हैं, हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। फ्लोएम भी permanent tissue का टाइप है, जाइलम भी permanent tissue का टाइप है, वैस्कुलर बंडल यहाँ पाया जाता है एकदम नीचे, ठीक है। तो आप इन सबको ऑब्जर्व कर लेना, देख लेना कि कितने तरीके के, कितने अलग-अलग तरीके के सेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। बट वैसे इस फिगर का कोई काम नहीं है ज्यादा। चलो अब इसी पर्टिकुलर एक्टिविटी से ना आपसे तीन क्वेश्चन पूछ रहा है। सबसे पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि और all the cells are same in structure. तुम्हें देखकर क्या लग रहा है कि क्या सभी तरीके के सेल्स एक ही जैसे दिखते हैं क्या? नो, इसका तो सीधा सा सिंपल सा आंसर होगा नहीं भैया, क्या बात कर रहे हो, no, they do not have same structure, ठीक है। दूसरा question, how many types of cells can be seen. तुम यहां पर कितने तरीके के सेल्स देख पा रहे हो, कितने तरीके के सेल्स देख पा रहे हो? There are three types of cell that can be seen in plant stem. Plant stem के अंदर तुम्हें तीन तरीके के सेल्स मिलेंगे, पहला हमारा कॉलेनकाइमा, दूसरा हमारा पैरेन्काइमा और तीसरा हमारा स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। ये तीनों हमारे permanent tissue के टाइप्स हैं, मैं अभी आपको पढ़ाऊंगा। तो आपको प्लांट स्टेम के अंदर तीन तरीके के सेल्स दिखाई देंगे, कौन से? कॉलेनकाइमा, पैरेन्काइमा और स्क्लेरेन्काइमा। याद रखिएगा, बिल्कुल याद रखिएगा। तीसरा क्वेश्चन क्या है, can we think of reason why they would be so many types of cells. इसके पीछे का कारण क्या है कि तुम्हें प्लांट स्टेम के अंदर ये बहुत ही अलग-अलग तरीके के सेल्स दिख रहे हैं, बहुत ही अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेल्स यहाँ पर क्यों दिख रहे हैं? इसका भी कारण है। कारण क्या है? These cells are adapted according to that type of function they have to perform. यहां पर आपको अलग-अलग तरीके के सेल्स इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि उनका काम ही वही है। अब देखो भाई, अब हमारे जो meristematic tissues हैं।
meristematic tissues हैं, वो क्या काम करते हैं, वो प्लांट के ग्रोथ में मदद करते हैं, तो इनका भी होना जरूरी है। अब हमारा जो permanent tissue है, permanent tissue, ठीक है, permanent tissue इनका क्या काम करते हैं, ये प्लांट को सपोर्ट करने का काम करते हैं, ये प्लांट को मजबूत बनाने का काम करते हैं, तो इनका भी होना जरूरी है। तो इनका अलग-अलग काम है, इस वजह से हमें प्लांट स्टेम के अंदर बहुत अलग-अलग तरीके के सेल्स दिखाई देते हैं। तो समझ में आया तुम्हें कि भाई हमारे जो permanent tissue होते हैं, permanent tissue तीन तरीके के होते हैं, कॉलेनकाइमा, पैरेन्काइमा और तीसरा होता है स्केलेरेन्काइमा। ठीक है, अभी हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, बस मैंने आपको बता दिया कि क्या है। ठीक है, तो permanent tissue क्या होता है पढ़ लिया, एक्टिविटी भी कर ली। अब हम इनके टाइप्स को पढ़ेंगे कि भाई permanent tissue कितने तरीके के होते हैं। Let's get started. So permanent tissue क्या होता है और ये permanent tissue कैसे बनते हैं, ये अभी हमने जस्ट देख लिया है। अब हम ये पढ़ेंगे कि भाई ये permanent tissues ना कितने तरीके के होते हैं भाई साहब, how many types of permanent tissue, ये हम पढ़ेंगे। सबसे first type of permanent tissue है हमारा सिंपल permanent tissue, और जो second type of permanent tissue है ना वो कौन सा है, वो है हमारा कॉम्प्लेक्स permanent tissue. कौन सा? कॉम्प्लेक्स permanent tissue. ठीक है, तो यही दो तरीके के tissues हैं जिसको पढ़कर हम ये वीडियो खत्म कर देंगे, क्योंकि plant tissues फिर खत्म हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में आपको animal tissue पढ़ने को मिलेगा। So first type of permanent tissue, जिसको हम सिंपल permanent tissue भी कहते हैं, ये कितने तरीके के होते हैं पहले ये जान लो। सिंपल permanent tissue तीन तरीके के होते हैं, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्केलेरेन्काइमा। इनके नाम पर बिल्कुल मत जाना, मुझे पता है नाम बहुत डरावना है, लेकिन इनका काम और इनकी डेफिनेशन उतनी ज्यादा सिंपल है। ठीक है, सबसे पहले हम पढ़ेंगे पैरेन्काइमा के बारे में। सिंपल permanent tissue में सबसे पहला टाइप का टिश्यू पैरेन्काइमा टिश्यू होता है। देखो क्या लिखा है, लिखा है कि a few layers of cells form the basic packing tissue. कह रहा है कि भाई कुछ सेल्स के जो लेयर होते हैं, ये देख रहे हो आप यहां से लेके यहां तक, ये बीच में जहां मैं ये हाईलाइट कर रहा हूं, आप इनके बीच के सेल्स को देखना। ये जो सेल्स है ये बहुत ही ज्यादा बेसिकली पैक्ड होते हैं। बेसिकली पैक्ड होते हैं मतलब इनके बीच में काफी जगह छूटी होती है, इनको बस ऐसे ही पैक कर दिया जाता है। ठीक है, अब इस तरीके के tissues को हम पैरेन्काइमा कहते हैं। किस तरीके के tissues को? ऐसे tissues जिनकी पैकिंग बहुत ही बेसिक होती है, ऐसे तरीके के tissues को हम पैरेन्काइमा टिश्यू कहते हैं। पैरेन्काइमा टिश्यू क्या है? ये एक तरीके का permanent tissue होता है। ठीक है, अब parenchyma consist of relatively unspecialised cells. कह रहा है पैरेन्काइमा टिश्यू, कोई भी टिश्यू होता है वो सेल्स से मिलकर बनते हैं। अब ये जो पैरेन्काइमा टिश्यू है ना, ये किन सेल से मिलकर बना हुआ है? ये अनस्पेशलाइज्ड सेल्स से मिलकर बना हुआ है। मतलब पैरेन्काइमा के जो सेल्स होते हैं ना, ये जो सेल्स है ना, इनका कोई काम, इनका कोई ऐसा स्पेशल काम नहीं होता है। ये क्या करते हैं, जैसे जैसे मौसम बदलता है, जैसे जैसे सराउंडिंग का इन्वायरमेंट बदलता है, ये अपना काम और अपना शेप दोनों चेंज करते रहते हैं। ठीक है, तो यहां से एक क्वेश्चन बन सकता है कि why parenchyma tissue have unspecialised cells, मतलब पैरेन्काइमा tissues के अंदर अनस्पेशलाइज्ड सेल्स क्यों होते हैं? तो आंसर क्या होगा? Because they keep changing their shape and function, क्योंकि ये अपना शेप और फंक्शन लगातार चेंज करते रहते हैं। क्यों चेंज करते हैं? Due to change in, due to change in environment. Environment change होता है, कभी बरसात होती है, कभी धूप होती है, कभी ठंड होता है, इस वजह से इनको अपना शेप और फंक्शन लगातार चेंज करना होता है। ठीक है, और पैरेन्काइमा tissues के जो सेल्स होते हैं ना, इनके सेल वॉल काफी पतले होते हैं, काफी थिन होते हैं। क्यों? क्योंकि भाई ये सेल्स बड़े-बड़े हैं तो इनके सेल वॉल्स जो होंगे ना वो थोड़ा पतले होंगे। They are living cells. Parenchyma tissues के अंदर जितने भी सेल्स होते हैं वो सभी सेल्स लिविंग सेल्स हैं। They are usually loosely packed. अब एक चीज और बताया गया है कि भाई जितने भी पैरेन्काइमा सेल्स हैं ना वो लूजली पैक्ड होते हैं, मतलब इनके बीच में क्या होती है, जगह होती है, और इस जगह को हम क्या कहते हैं, हम इनको इंटरसेलुलर स्पेसेस कहते हैं। ठीक है, सेल्स के बीच में जो जगह होती है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम इंटरसेलुलर स्पेस कहते हैं। तो कह रहा है कि भाई पैरेन्काइमा सेल्स जो होते हैं इनके अंदर लार्ज स्पेसेस होते हैं, और क्यों होते हैं ये देखो, this tissue provide support to plant and also store food. ये जो पैरेन्काइमा होते हैं ना, पैरेन्काइमा tissues क्या काम करते हैं, सबसे पहले तो ये प्लांट को सपोर्ट करते हैं, प्लांट को मजबूत रखते हैं, प्लांट को खड़े रहने में मदद करते हैं, और इसके साथ-साथ ये सेल्स को खाना देने के लिए अपने अंदर सेल्स के फूड को स्टोर करके रखते हैं। ये क्या करते हैं, ये अपने अंदर फूड को स्टोर करके रखते हैं और साथ-साथ में ये प्लांट्स को सपोर्ट भी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, अब एक और चीज है कि भाई किसी-किसी केस में ना ये जो पैरेन्काइमा सेल्स होते हैं इनके अंदर क्लोरोफिल आ जाता है। ठीक है, ये देख रहे हो, ये वाली लाइन देख रहे हो आप, ये वाला, ये वो लाइन है, ये वो पैरेन्काइमा सेल्स हैं जिनके अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है। ठीक है, तो भाई ऐसे पैरेन्काइमा सेल्स जिनके अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है वो फोटोसिंथेसिस भी करते हैं। अब सिंपल सी चीज है भाई, जिसके अंदर क्लोरोफिल पाया जाएगा वो फोटोसिंथेसिस तो करेगा ही करेगा। फोटोसिंथेसिस मतलब प्लांट्स जो अपना खाना बनाते हैं क्लोरोफिल के प्रेजेंस में, इसको हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। तो भाई पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा सेल्स, पहले तो कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जिनमें क्लोरोफिल नहीं होता है, कुछ ऐसे भी सेल्स होते हैं जिनमें क्लोरोफिल होता है, वो अपना खाना खुद ही बनाते हैं। और जब ऐसे पैरेन्काइमा सेल्स जिनके अंदर क्लोरोफिल होता है और जो खुद अपना खाना बनाते हैं उनको हम एक दूसरा नाम देते हैं, उनको हम कॉलेरेनकाइमा का नाम देते हैं, ठीक है। पैरेन्काइमा क्या होता है मैंने पढ़ लिया। पैरेन्काइमा जब क्लोरोफिल कंटेन करे, जब पैरेन्काइमा के अंदर क्लोरोफिल आ जाए तब वो क्लोरेनकाइमा कहलाता है, ठीक है। और कुछ एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं, कुछ पानी में रहने वाले प्लांट्स होते हैं। Large air cavities are present in parenchyma to give buoyancy to the plants to help them float. आप देख पा रहे हो कि पैरेन्काइमा सेल्स के अंदर काफी जगह होती है, ठीक है। तो भाई ऐसे पैरेन्काइमा सेल्स, अ, जो एक्वेटिक प्लांट्स में पाए जाते हैं, जो पानी वाले पौधों में पाए जाते हैं, वो पानी वाले पौधों को कैसे मदद करते हैं? वो पानी वाले पौधों को बॉयंसी देते हैं। बॉयंसी का मतलब देखो, जब भाई किसी भी टिश्यू के सेल्स के बीच में जगह होगी तो उस जगह में क्या होगा? उस जगह में एयर होगा। और आपको पता है जिस चीज में आप एयर भर देते हो ना, वो चीज डूबती नहीं है, ठीक है। तो पैरेन्काइमा टिश्यू कभी-कभी एक्वेटिक प्लांट्स में पाया जाता है और ये क्या काम करता है? ये प्लांट्स को बॉयंसी देता है। बॉयंसी देता है मतलब ये प्लांट्स को पानी के ऊपर रखता है, हेल्प देम टू फ्लोट। ये पानी के ऊपर एक्वेटिक प्लांट्स को तैरने में मदद करता है। और ऐसा पैरेन्काइमा टिश्यू, ऐसा पैरेन्काइमा सेल्स जिसके अंदर लार्ज एयर कैविटी प्रेजेंट हो, काफी खाली जगह प्रेजेंट हो और वो प्लांट को बॉयंसी देते हो, ऐसे पैरेन्काइमा tissues को हम एरेनकाइमा कहते हैं। क्या कहते हैं? एरेनकाइमा कहते हैं। थोड़ा सा टिपिकल है टॉपिक, लेकिन डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। आपको ध्यान लगाना है, आपको सब समझ में आ जाएगा। हमने देखा कि भाई जब पैरेन्काइमा सेल्स के अंदर क्लोरोफिल आ जाता है तो वो क्या कहलाते हैं? तब वो क्लोरोन, अ, क्लोरेनकाइमा कहलाते हैं। जब इसी पैरा, पैरेन्काइमा टिश्यू के अंदर लार्ज एयर कैविटीज प्रेजेंट होती हैं, खाली जगह, काफी खाली जगह प्रेजेंट होती है, तो ये क्या काम करते हैं? ये प्लांट्स को फ्लोट करने में मदद करते हैं और तब इन पैरेन्काइमा tissues को हम एरेनकाइमा कहते हैं, ठीक है। The parenchyma of stems and roots also stores nutrients and water. कह रहा है कि भाई स्टेम और रूट्स के अंदर जो पैरेन्काइमा tissues पाए जाते हैं वो एक और काम करते हैं, ये पानी और अलग-अलग न्यूट्रिएंट्स को अपने अंदर इकट्ठा करके रखते हैं, ठीक है। तो permanent tissue का जो first type of permanent tissue था पैरेन्काइमा, वो आपने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है। Now we will move to second type of permanent tissue जिसको हम कॉलेनकाइमा कहते हैं, ठीक है। कॉलेनकाइमा याद रखना, ये जो अभी हमने पढ़ा दैट इज कॉलेरेनकाइमा और जो हम अभी पढ़ने जा रहे हैं दैट इज कॉलेनकाइमा। इन दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। कॉलेरेनकाइमा क्या होता है? ये पैरेन्काइमा का एक टाइप है।
लेकिन कॉलेनकाइमा क्या है? ये सिंपल permanent tissue का दूसरा टाइप है, ठीक है, ये second type of simple permanent tissue है। अब चलो कॉलेनकाइमा क्या होता है, देखो the flexibility in plants is due to another permanent tissue जिसको हम कॉलेनकाइमा कहते हैं। मतलब प्लांट्स के अंदर जो लचक होती है, मतलब प्लांट्स किसी भी तरफ झुक सकते हैं, वो किसी भी तरफ मुड़ सकते हैं, तो ये जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है ये कॉलेनकाइमा tissues की वजह से होती है। Collenchyma tissues allows easy bending in various parts of a plant, leaf, stem. कह रहा है कि कॉलेनकाइमा tissues प्लांट को कैसे मदद करते हैं, ये प्लांट को अलाउ करते हैं कि प्लांट किसी भी डायरेक्शन में मुड़ सकते हैं बिना टूटे हुए, ठीक है। कॉलेनकाइमा कहां कहां पाया जाता है? ये लीफ और स्टेम यानी पत्तियों में और स्टेम में पाया जाता है। तो कॉलेनकाइमा का भी क्या काम है ये भी आपने पढ़ लिया। It also provides mechanical support to plant. Collenchyma एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करता है। ये क्या काम करता है? ये प्लांट्स को मैकेनिकल सपोर्ट देता है। मैकेनिकल सपोर्ट का मतलब क्या होता है? आपको पता है यार, प्लांट्स धूप, बारिश, गर्मी, ठंडी कुछ भी हो, वो एक ही जगह पर खड़े रहते हैं, ना टूटते हैं ना बिखरते हैं, कुछ भी नहीं होते हैं ना। तो ये क्यों होता है? ये कॉलेनकाइमा की वजह से ही होता है। कॉलेनकाइमा क्या करता है? कॉलेनकाइमा प्लांट्स को मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है, प्लांट को रिजिडिटी देता है। मेन काम क्या होता है? ये प्लांट को रिजिडिटी देता है, मतलब सख्त बनाता है, इनको मजबूत बनाता है, ठीक है। We can find this tissue. अगर हमें कॉलेनकाइमा का पता लगाना है, अगर तुम्हें ये चीज पता करनी है कि कॉलेनकाइमा कहाँ पाया जाता है, तो ये लीफ के स्टॉक्स में पाया जाता है। मतलब पत्तियां होती हैं, किसी भी प्लांट की पत्तियां होती हैं ना, तो पत्तियों के नीचे ये छोटी सी डंठल होती है, आपने देखा होगा, ये पत्ती है, ये हमारी मान लो लीफ है, ये क्या है हमारी, ये हमारी लीफ है, और लीफ के नीचे ये छोटा सा ट्विग होता है ना, बस यही हमारा कॉलेनकाइमा पाया जाता है, ठीक है, समझ में आया। तो कॉलेनकाइमा कहाँ पाया जाता है? ये पत्तियों के स्टॉक्स में पाया जाता है, बिलो द एपिडर्मिस। और एपिडर्मिस मतलब आपको पता है, एपिडर्मिस का मतलब होता है प्लांट का छिलका, ठीक है, जो प्लांट की बाहरी परत होती है इसको हम एपिडर्मिस कहते हैं। एपिडर्मिस के नीचे भी ये हमारा कॉलेनकाइमा पाया जाता है, ठीक है। देखो, the cells of this tissue are living, elongated and irregularly thickened. आप ये देख रहे हो, आप इन सेल्स को देखो, ये जो सेल्स हैं ये हमारे कॉलेनकाइमा के सेल्स हैं, ठीक है। कॉलेनकाइमा के सेल्स कैसे होते हैं? सबसे पहले तो ये लिविंग सेल्स होते हैं, इलोंगेटेड होते हैं, मतलब देखो खिंचे हुए हैं, ये देखो इनकी लंबाई थोड़ी बड़ी होती है, ये देखो खिंचे हुए सेल्स होते हैं, ये इलोंगेटेड होते हैं, ठीक है। And irregularly thickened at the corners. और एक और चीज है कि ये जो कॉलेनकाइमा के सेल्स होते हैं ना, ये कॉर्नर पर मतलब किनारे किनारे इनका काफी मोटा होता है किनारा, इनका जो कॉर्नर होता है वो काफी थिक होता है, ठीक है। क्यों होता है? क्योंकि ये खिंचे हुए होते हैं। जब खिंच जाते हैं ये तो इनका जो पूरा फैट है ये किनारे पर चला जाता है, इसीलिए कॉलेनकाइमा इररेगुलरली थिकेंड होते हैं, मतलब काफी मोटे होते हैं किनारे से।
There is very little intercellular spaces. और पैरेन्काइमा के मुकाबले कॉलेनकाइमा के सेल्स के बीच में जगह बहुत कम होती है। पैरेन्काइमा के सेल्स के बीच में जगह काफी ज्यादा होती है, लेकिन कॉलेनकाइमा सेल्स के बीच में जगह बहुत ही कम होती है, ठीक है। नाउ पैरेन्काइमा कॉलेनकाइमा क्या होता है ये आपने बहुत अच्छे से पढ़ लिया। Now we will study third type of simple permanent tissue, जिसको हम स्क्लेरेन्काइमा भी कहते हैं। देखो लिखा गया है कि yet another type of permanent tissue is sclerenchyma. Simple permanent tissue का तीसरा टाइप है हमारा स्क्लेरेन्काइमा। स्क्लेरेन्काइमा कहाँ पाया जाता है, क्या काम होता है, कैसे दिखने में होते हैं, ये पता करते हैं। It is the tissue which makes the plant hard and stiff. ये जो सिंपल permanent tissue का तीसरा टाइप है जिसको हम स्क्लेरेन्काइमा कहते हैं, ये ऐसे tissues होते हैं जो प्लांट को कड़ा बनाते हैं, हार्ड बनाते हैं और प्लांट को सीधा रखने में, बिल्कुल सख्त रखने में मदद करते हैं। We have seen the husk of a coconut. हम सभी ने नारियल का छिलका तो देखा ही होगा। ये जो नारियल का छिलका होता है ना, इस कवर में भी, इस छिलके के अंदर भी तुम्हें स्क्लेरेन्काइमेटिक tissues देखने को मिलते हैं और यही कारण है कि नारियल का छिलका इतना कड़ा होता है, ठीक है। The cells of these tissues are dead. मैं आपको बता दूं कि स्क्लेरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा के जो सेल्स होते हैं वो लिविंग होते हैं, लेकिन स्क्लेरेन्काइमा के जो सेल्स होते हैं वो सेल्स डेड सेल्स होते हैं। दे आर लॉन्ग. ये जो स्क्लेरेन्काइमा tissues जिन सेल से मिलकर बना हुआ है वो सेल्स काफी लंबे होते हैं, पतले होते हैं। आप देख रहे हो लंबे हैं, पतले भी हैं। As the walls are thickened due to lignin. ये लंबे और पतले क्यों होते हैं? स्क्लेरेन्काइमा के सेल्स लंबे और पतले क्यों होते हैं? क्योंकि इनका जो सेल वॉल होता है वो काफी मोटा हो जाता है, काफी थिक हो जाता है। और ये मोटा क्यों होता है? This is due to lignin. Lignin की वजह से ही स्क्लेरेन्काइमा का जो सेल वॉल होता है वो बिल्कुल मोटा हो जाता है। अब लिग्निन क्या काम करता है? लिग्निन बिल्कुल सीमेंट का काम करता है। सीमेंट क्या काम करता है आपको पता होगा, जब हम सीमेंट के ऊपर ईंटों को रख देते हैं तो वो ईंटों को पकड़ लेता है, मजबूत कर देता है, एकदम क्या कर लेता है, एकदम कड़ा बना देता है, है कि नहीं है? बिल्कुल ऐसे ही स्क्लेरेन्काइमा के जो सेल वॉल्स होते हैं ये इतने सख्त क्यों हैं? क्योंकि लिग्निन ने इसको क्या बना दिया है, बिल्कुल हार्ड बना दिया है, बिल्कुल कड़ा बना दिया है, ठीक है। Often these walls are so thick that there is no internal space inside the cell. ये स्क्लेरेन्काइमा का जो सेल वॉल होता है ये इतना मोटा होता है कि इन सेल्स के अंदर बिल्कुल भी जगह नहीं होती है। स्क्लेरेन्काइमा tissues के सेल के अंदर बिल्कुल जगह नहीं होती है। This tissues is present in stems, around vascular bundle, in the veins of leaves and hard covering of seeds and nuts. अब बता रहा है कि भाई ये स्क्लेरेन्काइमा tissues कहां कहां आपको देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहले तो ये आपको स्टेम्स में देखने को मिलेंगे। स्टेम्स, स्टेम्स में कहां मिलेंगे ये आपको? Around vascular bundle. Vascular bundle कहाँ होता है? ये बिल्कुल ये जो स्टेम का किनारा होता है, ये वाला हिस्सा जो होता है, बस यहीं पर आपको ये वैस्कुलर बंडल देखने को मिलेगा। तो वैस्कुलर बंडल के किनारे पर हमारा ये स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू हमें देखने को मिल सकता है। और कहां पर देखने को मिलेगा? पत्तियां, आप लीफ को तो जानते ही हो, पत्तियों को, ठीक है। पत्तियों के अंदर आपने देखा होगा एक बीच में लाइनिंग होती है, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम वेन्स कहते हैं, ठीक है। तो वेन्स में भी हमारा स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू पाया जाता है। और कहां पर पाया जाता है? हार्ड कवरिंग ऑफ सीड्स। आपने देखा होगा, आप किसी भी चीज का सीड ले लो, किसी भी चीज का आप बीज ले लो, तो उसके ऊपर हल्का सा छिलका होता है, कवर होता है, वो कवर भी स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू से मिलकर बना होता है, ठीक है। नट्स, अखरोट जो होता है, अखरोट, अखरोट का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है वो काफी कड़ा होता है। क्यों होता है? क्योंकि वो भी हमारा स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू से मिलकर बनता है। तो यहां तक हमने इतना तो जान लिया कि स्क्लेरेन्काइमा काम क्या करते हैं, ये मजबूती प्रदान करते हैं, किसी चीज को हार्ड और सख्त बनाते हैं, ठीक है। देखो साफ साफ यहां पर लिखा गया है कि it provides strength to the plant parts, यानी प्लांट के अलग अलग हिस्सों को स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू मजबूती प्रदान करते हैं। तो these all are the three types of simple permanent tissue. Now हम second type of permanent tissue पढ़ेंगे, इसको हम कॉम्प्लेक्स permanent tissue कहते हैं। अब देखो जो हमारा सिंपल permanent tissue था ना, उन tissues का कोई स्पेशलाइज्ड काम नहीं था, उनका कोई एक फिक्स काम नहीं था। लेकिन कॉम्प्लेक्स permanent tissue में क्या है, ये देखो, these tissues contain different type of cells. ये जो कॉम्प्लेक्स permanent tissues होते हैं ये बहुत ही अलग-अलग तरीके के सेल से मिलकर बने होते हैं और ये सेल आपस में कंबाइन होकर एक स्पेसिफिक फंक्शन करने में मदद करते हैं, एक पर्टिकुलर काम को करने में मदद करते हैं। इन tissues के सेल्स को एक काम दे दिया गया है और वही काम वो लगातार करते रहते हैं। कौन सा काम दिया गया है वो हम देखते हैं। हमारा सबसे पहला type of complex permanent tissue है जाइलम। जाइलम हमारा एक तरीके का plant tissue है। ये क्या काम करता है? These are water conducting tissues of a plant. हमें पता है जाइलम क्या करता है, ये रूट्स से पानी ले जाकर प्लांट के अलग-अलग हिस्सों में पहुंचाता है। ये रूट्स आपको पता है, रूट्स, रूट्स कहाँ होता है? प्लांट के नीचे होता है। भाई रूट्स से पानी ले जाकर प्लांट के अलग-अलग हिस्सों में पहुंचाने का काम होता है हमारे जाइलम का, ठीक है। हमारा जो जाइलम होता है वो दो चीज, अ, ट्रांसपोर्ट करता है, एक तो वाटर और दूसरा हमारा न्यूट्रिएंट्स। दो चीजों को ट्रांसपोर्ट करता है, वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स को, ठीक है। समझ में आया? They consist of xylem fibres, tracheid, vessels and xylem parenchyma cells. कह रहा है कि ये जो जाइलम टिश्यू है ये चार चीजों से मिलकर बना है। कौन सी कौन सी चार चीजें? पहला जाइलम फाइबर, दूसरा ट्रैकिड, तीसरा वेजल और चौथा हमारा जाइलम पैरेन्काइमा सेल्स। ये देख रहे हो, एक दो तीन और चार, ये पूरा जाइलम इन्हीं चार कंपोनेंट से मिलकर बना है। अब इन चारों कंपोनेंट्स का काम क्या होता है? जो ट्रैकिड्स और वेजल्स हैं, वेजल्स एंड ट्रैकिड्स, इनका जो शेप होता है ना, ये ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है, ये कुछ ट्यूब की तरह होते हैं। देख रहे हो आप, बिल्कुल लंबे लंबे हैं ट्यूब की तरह। ये देखो लंबे लंबे हैं ये ट्यूब की तरह, है कि नहीं है? तो भैया इनका जो स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है और यही क्या काम करते हैं, यही पानी को ले जाने का काम करते हैं। ये जो हमारा जाइलम फाइबर है ये इस पूरे जाइलम के स्ट्रक्चर को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। जाइलम फाइबर प्रोवाइड सपोर्ट, और ये जो जाइलम पैरेन्काइमा है ये अपने अंदर खाने को स्टोर करके रखता है, क्योंकि जाइलम टिश्यू को जब भी एनर्जी चाहिए तो वो यही जाइलम पैरेन्काइमा से जो फूड है वो लेता है और यही फूड इन्हें एनर्जी देता है, फिर जाकर ये वाटर को ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो समझ में आया जाइलम tissues क्या होते हैं और ये किन चीजों से मिलकर बने होते हैं, इनका क्या काम होता है। काम इनका बहुत सिंपल है, ये वाटर और न्यूट्रिएंट्स को ट्रांसपोर्ट करने का काम करते हैं। ये रूट्स यानी पेड़ की जड़ों से पानी और न्यूट्रिएंट्स को ले जाकर पेड़ के अलग-अलग हिस्से तक पहुंचाते हैं। तो second type of complex permanent tissue हमारा फ्लोएम होता है। जैसे जाइलम हमारा पानी को ले जाने के, ले आने के काम में आता है, तो second type of complex permanent tissue हमारा फ्लोएम होता है। जैसे हमारा जाइलम पानी को ले जाने के काम में आता है, वैसे ही ये जो फ्लोएम होता है ना, phloem is food conducting tissues. Phloem एक ऐसा टिश्यू है जो प्लांट के अलग-अलग हिस्सों में खाना पहुंचाने का काम करता है। अब फ्लोएम किन चीजों से मिलकर बना है? बहुत सारी चीजों से, sieve cells, sieve tubes, companion cells, phloem fibres and phloem parenchyma cells, in component से मिलकर हमारा पूरा फ्लोएम बनता है। अब इन कंपोनेंट्स का काम क्या होता है फ्लोएम में, ये भी देख लेते हैं। Food passes through long conductive tubes, और इन्हीं ट्यूब्स को हम सीव सेल्स या सीव ट्यूब्स कहते हैं। आप देख रहे हो ये जो लंबे लंबे ट्यूब दिख रहे हैं आपको, यही ट्यूब हमारे सीव ट्यूब्स कहलाते हैं। ये सीव ट्यूब्स क्या काम करते हैं? ये फूड को ले जाने के काम में करते हैं, ठीक है। ले जाना, ले आना, प्लांट के अलग-अलग हिस्सों तक पहुंचाना, ये सारा काम सीव ट्यूब का होता है, ठीक है। Sieve cells and sieve tubes का काम होता है ये। Then companion cells assist them in the transport. Companion cells आप देख रहे हो, कंपेनियन सेल्स इन सीव सेल्स और सीव ट्यूब्स को बताता है कि भाई तुम्हें खाना किस हिस्से में पहुंचाना है। और जो हमारा फ्लोएम फाइबर होता है ये सपोर्ट प्रोवाइड करता है, ये पूरे फ्लोएम के स्ट्रक्चर को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, उन्हें मजबूत बनाता है। और जो फ्लोएम पैरेन्काइमा सेल्स होते हैं ये पूरे फ्लोएम को एनर्जी देने का काम करते हैं, क्योंकि इनके अंदर फूड स्टोर होता है और यही फूड एनर्जी में कन्वर्ट होता है, तब जाकर ये हमारा पूरा फ्लोएम फूड को ट्रांसपोर्ट करने में मदद करता है। So these all are the types of plant tissues. हमने सभी तरीके के plant tissues पढ़ लिए हैं एंड आई होप कि आपको ये पूरा वीडियो एक एक चीज समझ में आया होगा। मैं आपको बता दूं कि यार हमने जितनी भी चीजों को पढ़ाना वो सभी चीजें आपकी एनसीईआरटी की हैं, तो आपको एनसीईआरटी अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है इस वीडियो को देखने के बाद। So I hope you have enjoyed the video. Video अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और नेक्स्ट पार्ट यानी इस पर्टिकुलर चैप्टर का जो दूसरा और आखिरी पार्ट होगा उस पार्ट में हम animal tissue के बारे में बात करेंगे। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में धमाकेदार कुछ और टॉपिक्स के साथ, कुछ फैक्ट्स के साथ। तब तक के लिए सत श्री अकाल एंड जय हिंद।